ये बात किसी से छिपी नहीं है कि सैफ अलिखान एक जाने एक जमाने में आशिक मिजाज रखते थे और अब तो शर्मीला ने भी इस बात पर मोहर लगा दी दिरसल हाल ही में मा शर्मीला और सैफ अलिखान काफे वित करन के शो में पहुचेंगे बेटे की लव लाइव से जुड़े कई दिल्चस्प किस से शर्मीला टेगार खोलेंगी शर्मीला ने बताया कि सैफ अलिखान ने पढ़ाई करने यूनिवरस्टी वो नहीं गए थे एक एर होस्टेस को देट करने के लिए पूछा और उसके साथ चले गए मा के इस खुलासे पर सैफ अलिखान भी हैरान रह जाते है वो बोलते हैं कि मा ये बहुत पुरानी बात है और बढ़ चड़ कर आप बता रहे हो मैं यहां ही ही मैं यह हूँ ही क्यूं ये सिर्फ मेरे बारे में शर्मिंदगी वाली कहानी शेयर कर रही है मुझे मेरा खुद का एपिसोड चाहिए मा बेटे की बात कि ये जलग फैंस को खूब बेहत पसंदा रही है दिरेसल प्रोमो वीडियो पर यूजर कॉमेंट अपना रियाक्शन दे रहे हैं यूजर ने कहा कि ये हुआ ना कोई अच्छा एपिसोड जहां कुछ अलग किसा जानने को मिलेगा तो वही कई यूजर शौरमीला टेगोर को एपिसोड में देख कर एकसाइटेड हो रहे हैं और कह रहे हैं कि लेजेंडरी आक्टर्स को बुलाने का आइडिया जबरदस्त है क्या तो कॉम्बिनेशन है मा तो होती ही बच्चों की राज खोलने के लिए है बता दे कि पिछले सीजन में सैफ अलिखान बेटी सारा अलिखान के साथ आये थे शोपर पिता बेटी की इस जोडी ने खुब भावाई लूटी थी दोनोंने लव लाइफ और फामिली को लेकर कहीं बाते भी शेयर की साथ ही सैफ ने बताया कि वो बेटी सारा के लिए कैसा लड़का चाहते है बात कर रहे हैं चोटे नवाब सैफ अलिखान के लव लाइफ की तो वो हमेशवा से ही चर्चा में बनी रही सैफ ने पहले अपने से 12 साल बड़ी आक्ट्रिस अमरिता सिंग संग शादी कर ली थी बताया जाता है कि परिवार पहले इस शादी के खिलाफ था लेकिन धीरे धीरे सब ठीक हो गया सैफ की पहली शादी ने खूब सुर्खियां बटोरी लेकिन उतनी ही चर्चा करीना कपूर संग रोलेशन की भी हुई थी दस साल चोटी करीना संग उनका दूसरा निका भी गलेमरिस की दुनिया में डिसकर्शन का होट टॉपिक बन गया अब करन जोहर के रियालिटी शो में श्रमीला टेगोड ने भी छोटे नवाब की लव लाइफ से जुड़े कुछ और ऐसे मज़दार किस्से का खुलासा किया है जिससे देखने के बाद फैंस और एक्साइटेड होते भी दिखाई देंगे फिलाल आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही